इसके बाद हम शोल्डर ज्वाइंट कर देंगे डायरेक्ट। अब हम कॉलर बनाएंगे और कॉलर अटैच करके आपको दिखाएंगे। यह एक प्रोफेशनल एंड ऑफिशियल ब्लाउज है जो यूट्यूब पे आपको कहीं पे भी इसका वीडियो नहीं मिलेगा। आज मैं आपको इस ब्लाउज की कंप्लीट cutting एंड स्टिचिंग बताने वाला हूं। इसको आप coat collar blouse भी कह सकते हैं या हाई नेक भी ब्लाउज कह सकते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने एक कपड़ा लिया है एक मीटर, जो चंदेरी है। आपको भी कोई भी साइज बनाए एक मीटर से ज्यादा कपड़ा लेना है, एक मीटर से कम कपड़े में नहीं होगा। प्लस अस्तर भी आपको एक मीटर से ऊपर ही लेना है, ठीक है। इसका जो मेजरमेंट है वो कुछ इस तरीके से है, आपको आपके मेजरमेंट के हिसाब से cutting करना है। हम अपने मेजरमेंट से cutting करेंगे, इस मेजरमेंट से आपको बिल्कुल भी cutting नहीं करना है। देखिए मैंने बैक का पार्ट cutting कर दिया है, आपको भी सेम cutting करना है। कैसे? जैसे आप कॉलर वाली ब्लाउज की बैक की पार्ट cutting करते हैं वैसे आपको सेम cutting करना है, कुछ भी अलग नहीं काटना है उसमें। सिर्फ अलग क्या करना है, मैंने इसमें डॉट नहीं दिया है बैक में। आप भी अगर डॉट नहीं देते हैं तो ज्यादा अच्छे तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा। अब फ्रंट पार्ट cutting करने के लिए क्या करना है, आपको दूसरा कपड़ा लेना है। जैसे मैंने ये कपड़ा लिया है, एक लंबाई आपको ले लेना है, अस्तर वेस्टेज होगा जो भी। बाकी ये सबको मैं अभी फिलहाल साइड में रखूंगा और ये ले लूंगा जो कपड़ा है मेन हमारा वो, ठीक है। इस साइड से मैं कर देता हूँ। अब इसको हम यहाँ पे अच्छे तरीके से सेट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे पौना इंच हम एक्स्ट्रा लंबाई करेंगे, जो हमारा बैक की पार्ट होगा उससे, और ऐसा सीधा लाइन ड्रॉ कर देंगे। उसके बाद ये वाला जो पार्ट है इसको भी हम ऐसा सीधा लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ से हम एक इंच कम करेंगे, शोल्डर हमारा यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। और ये वाली लाइन को भी हम सीधा रखेंगे, इसमें शोल्डर फ्रंट की भाग में हम शोल्डर को डाउन नहीं करेंगे, इसको सीधा सीधा रखेंगे फिलहाल के लिए। अब यहाँ पे हमने एक इंच शोल्डर कम कर दिया, तो यहाँ पे भी हम एक इंच कम कर देंगे, ठीक है। यानी इसको हम ले लेंगे ऐसा और ऐसा लेना है इसको, देखिए ऐसा, इस तरीके से हम इसको आर्म होल की निशान देंगे ऐसा। इसको रख देंगे हम, हम साइड में। बाकी चीज जो है हम बाद में cutting करेंगे, पहले मेन मेन चीज है उसको समझेंगे। ब्रेस्ट का पॉइंट जो है यहां से हम 10 इंच लेंगे नॉर्मल साइज के हिसाब से, और यहां से ले लेंगे हम पौने चार या चार इंच, ठीक है। ये हमारा हो गया ब्रेस्ट पॉइंट। यहाँ पे हम लेंगे पौने चार इंच, आप साढ़े तीन भी ले सकते हैं। अब उसके बाद डॉट के लिए यहाँ पे हम देंगे साढ़े तीन इंच। साढ़े तीन इंच में आपका पफ की बार अच्छे से आ जाएगा। अगर कम आता है तो इसे बढ़ा सकते हैं, अगर ज्यादा आता है तो इसे आप कम कर सकते हैं। उसके बाद जो बचा हुआ पार्ट है वो पौने पांच इंच यहाँ कमर का, और यहाँ पे दो इंच हमारा मार्जिन है बैक में, तो यहाँ पे भी दो इंच मार्जिन दे देंगे और इधर का भी हम दो इंच मार्जिन ले लेंगे। अब ये दोनों को हम ऐसा लेंगे, देखिए यहाँ से ऐसा और इसको ऐसा।
ठीक है। अब यहाँ से जो हमने साढ़े तीन इंच दिया है उसके जगह पे यहाँ पे हम सवा तीन इंच करेंगे, पाव इंच कम, यानी सवा तीन इंच यहाँ से निशान लगा देंगे। और ये दोनों को हम ऐसा मिलाएंगे, देखिए ऐसा। अब ये वाला जितना हमारा निशान होगा, ये छः इंच आ रहा है, तो इसको भी हम छः इंच रखेंगे, इससे थोड़ा सा कम ही रहेगा लेकिन ज़्यादा नहीं रहेगा यहाँ, यानी हम इसको यहाँ से मिला देंगे, ठीक है। और ये दोनों को हम ऐसा मिला देंगे। उसके बाद यहाँ जो मैंने पौना इंच कम किया था उसके जगह पे हम यहाँ पे आधा इंच कम करेंगे और इसको हम ऐसा ले लेंगे, ठीक है। ये समझ में आ गया। अब आपको बैक का पार्ट लेना है और यहाँ से इसको रख कर देखना है कि ये कहाँ जा रहा है हमारा आर्म होल। आर्म होल जा रहा है हमारा यहाँ पे, देखिए यहाँ पे आ रहा है। ऐसा करना है, समझ गए? ये समझ में आ रहा है कि क्या कर रहा हूं मैं? ये देखिए ऐसा। उसके बाद थोड़ा सा इसको हम कर्व शेप देंगे ऐसा, ये रहा, देखिए। तो ये हमारा हुआ फ्रंट का आर्म होल ए। इतना ही है इसमें। अब आगे जो मेन कॉलर वाली भाग है उसको मैं आगे समझाऊंगा, पहले इसको हम कट कर लेते हैं। गले की निशान जो है मैंने दिया है यहाँ पे तीन इंच, ठीक है। आपको सभी साइज में लगभग पौने तीन से लेकर तीन इंच दे सकते हैं, इससे ज्यादा आप नहीं रख सकते हैं। अगर रखते हैं तो गला बड़ा हो जाएगा, याद रखिएगा। ज्यादा से ज्यादा आप सवा तीन या साढ़े तीन जब बड़ा साइज आता है तो। अब इसको हम ऐसा यहाँ से लेंगे और हमारा गला कहाँ आ रहा है, यहाँ पे ये रहा हमारा गला, ठीक है। इसको भी हम ऐसा कट लगा देते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। अब इसको उल्टा करके ऐसा पहले निशान उगा देते हैं सेम, देखिए हो गया। ये हमारा निशान, ये हमारा गला का कट है। अब समझिएगा कैसे कैसे क्या करना है आपको। हाँ देखिए ये स्केल से आपका ये शेप आ जाएगा आसानी से। तो ऐसा लेना है ये शेप, देखिए यहाँ से ऐसा, देखिए समझ गए। और ये शेप फिर से ऐसा जाएगा।
देखिए इस तरीके से इसको निशान लगा देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए दो इंच का लेना है, यहाँ पे दो इंच और यहाँ पे दो इंच, फिर यहाँ से थोड़ा सा कम, एक सूत कम, फिर एक सूत कम, फिर कम, फिर कम, यानी ऐसा ऐसा करके यहाँ से आपको सेम कर देना है। देखिए ऐसा, ये हमारा मेन पार्ट तैयार हुआ। अब इसी से हम पूरा टोटल cutting करेंगे। पहले इसको हम कट कर लेते हैं। देखिए मैंने इसको इस तरीके से सेट कर दिया इस पे। अब इसी तरीके से हम डबल पल्ला कट कर लेंगे। ऐसा कट कर दिया। अब यहाँ पे हम कट लगा लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे सुई डालकर हम होल गिरा लेंगे। अब हम इसको ऐसे ही रखेंगे और लेंगे फ्यूजिंग। फ्यूजिंग यानी बकरम, पतला वाला कोई भी बकरम आप ले सकते हैं इस तरीके का। देखिए ऐसा फ्यूजिंग लेना है और डबल लेयर कर लेना है। डबल लेयर करने के बाद इसको हम ऐसा रखेंगे। यहाँ से हम साढ़े तीन इंच लेंगे, ठीक है। साढ़े तीन इंच से लेकर चार इंच, यानी चार इंच लीजिए, थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ऐसा निशान लगाएंगे और इसको हम ऐसा सीधा कर देंगे। पहले सीधा करने के बाद ये वाली स्केल लेंगे और इसको ऐसा देखिए, इसको ऐसा ले लेंगे, देखिए, ठीक है। जो हमने यहाँ पे निशान दिया है दो इंच का, सेम निशान हम दो इंच इधर पे देंगे और ऐसा मिला देंगे। ओके, अब इसको हम साइड में कर लेते हैं और इसको ऐसा निशान लगाएंगे। देखिए ऐसा रख के ऐसा ऐसा मार देंगे, सेम निशान हमारा आ जाएगा इस पे, ठीक है।
दो ये हो गया, दो और cutting करेंगे हम सेम। अब इसको फिर से हम इस पे रख देंगे सेम, ठीक है, ऐसा, और आधा इंच मार्जिन छोड़कर इसको हम कट कर देंगे ऐसा। ये हमारा फ्रंट का पार्ट हो गया और ये हमारा बैक का पार्ट हो गया। बाजू की cutting जो है हम इसमें नहीं बता रहे हैं, आप आपके हिसाब से कट कर लेना बाजू। देखिए ऐसे रखकर हम मेन पल्ले को भी कट कर देंगे। अब इसको क्या करना है वो समझिएगा, इसको जो है मेन कपड़े पे चिपका लेना है। कॉलर बनाने के लिए आपको इसी तरीके से चारों पेस्टिंग जो कटा हुआ है उसको बिछा देना है और अच्छे से प्रेस मारकर चिपका लेना है। फ्यूजिंग करने के बाद आपको आधा इंच की मार्जिन देकर चारों साइड से इसको कट करके निकाल लेना है। सबसे पहले हम बैक और फ्रंट पल्ला दोनों को अलग-अलग अस्तर के साथ अटैच कर लेंगे। ऐसा अटैच करने के बाद हम दोनों पल्ले में यहाँ का जो डॉट है वो डॉट लगा लेंगे। इसके बाद हम शोल्डर ज्वाइंट कर देंगे डायरेक्ट। शोल्डर ज्वाइंट करने के बाद आपको ऐसे बैठा कर देख लेना है पीस को कि ये परफेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है, परफेक्ट आ रहा है। फिर जो हमारा नीचे निकल रहा है इसको हम कट करके हटा देंगे। अब हम कॉलर बनाएंगे और कॉलर अटैच करके आपको दिखाएंगे। कॉलर बनाने के लिए आपको क्या करना है, ऐसा खोल देना है। उसके बाद आपको ये वाला पल्ला लेना है, कॉलर वाला जो पल्ला है वो, और ऐसा करके अच्छे से और यहाँ से आपको मिलाना है। देखिए यहाँ से, यानी इतना आधा इंच इधर छोड़कर यहाँ से ऐसे मिलाना है आपको ऐसा, ठीक है, ये मिल गया। अब इसको ऐसा करना है, घुमाना है, ये कहाँ पे आपका परफेक्ट आ रहा है, सेंटर है तो सेंटर से आधा इंच एक्स्ट्रा करके आपको कट कर देना है। देखिए इतना, ठीक है, इतना ऐसा आपको चारों पल्ले को कट कर लेना है। कॉलर बनाने के लिए आपको क्या करना है, एक चीज और, जो सेम सेम अस्तर भी चार पल्ला इसके हिसाब से कट कर लेना है, जो मैंने कट कर लिया है। अब इसको अटैच कैसे करना है वो चीज समझिएगा, एकदम सिंपल तरीका मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको समझाने का। ऐसा हम इसको ज्वाइन कर देंगे बीचों बीच, ठीक है। फिर इसको भी लेंगे, इसको भी ऐसा ज्वाइन कर देंगे, ये हो गया। अब क्या करना है, ये वाली भाग जो बाहर वाली भाग है उसको मोड़ देंगे हम, ठीक है, ये वाला देखिए इसी तरीके से आपको मोड़ लेना है। मोड़ने के बाद बॉडी लेंगे और अस्तर जो है उसको लेंगे हम, ठीक है, अस्तर को ऐसा ले लेंगे और यहाँ सेंटर से इसको ज्वाइन करना चालू करेंगे हम ऐसा, ठीक है, ऐसा।
ऐसा सीधा रखकर हम इधर का भी जोड़ देंगे। देखिए ऐसा हो गया, ठीक है। अब ये वाली पल्ला जो है इसको भी हम ऐसा ही लेंगे और यहाँ से शुरू करेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ मिलाकर देख लेना है, या आप यहाँ से भी शुरू कर सकते हैं। देखिए सिंगल पल्ला लगाने के बाद कुछ इस तरीके से आपको दिखने वाला है। अब हम डबल पल्ला कॉलर लगाएंगे, इसको रखेंगे फिलहाल साइड में। और जो ये हमारा मेन जो है और इसको हम पलटी करेंगे, पहले इसको भी ज्वाइन लगा लेंगे ऐसा डबल करके दोनों पल्ले को सेम तरीके से, अस्तर का भी और इसका दोनों का। ऐसा ज्वाइन लगाने के बाद ऐसा रखेंगे और इसको ऐसा रखेंगे, ठीक है। और जो ये वाला भाग है हमारा, ये भाग इसको हम बनाएंगे। देखिए ऐसा बना लेना आपको। इसके बाद हम मार्जिन थोड़ा कम कर देंगे। इसको, इसको हम मोड़ लेंगे ऐसा, ठीक है, ऐसा मोड़ लेना है किनारे। देखिए कॉलर जो है इस तरीके से बनकर तैयार हो गया। ये फाइनल कॉलर है और इसको अटैच कैसे करना है वो चीज़ समझ लीजिए। बॉडी लेंगे हम मेन, ऐसा रखेंगे, ये हमारा सेंटर होता है। इस कॉलर को भी हम इसी तरीके से सीधा रखेंगे, यहाँ से ऐसा पकड़ेंगे और ऐसा मिलाकर हम देख लेंगे कहाँ तक हमारा ये जा रहा है, ठीक है, ऐसा। और यहाँ पे बरोबर पॉइंट के हिसाब से लेना है आपको, ठीक है? ऐसा मिलाते जाना है। ध्यान रखिएगा कि ये सीधा है तो ये भी हम ऐसा सीधा ही रखेंगे, याद रखिएगा, नहीं तो उल्टा हो जाएगा।
ये हो गया। अब हम इसको ऐसे सीधा कर देंगे और ऐसा इसको कवर करेंगे। देखिए यहाँ पे जो है मार्जिन थोड़ा ज़्यादा होगा, उसको हम कट कर देंगे ऐसा, ठीक है। देखिए ऐसा करके ऐसा आएगा। अब इसको मैं फाइनल लुक पूरा ब्लाउज रेडी करके दिखाता हूँ। देखिए हमारे ब्लाउज का ये फाइनल लुक बनकर तैयार हो चुका है और इस तरीके से कुछ आपको ब्लाउज दिखने वाला है। ये देखिए ऐसा खुला हुआ है। पहनने के लिए आप इसको कैसे पहनेंगे वो चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ। एक बटन आपको यहाँ पे लगेगा, यहाँ पे आपको एक बटन लगाना है और एक बटन यहाँ पे लगेगा जो इसके अंदर चला जाएगा, ढक जाएगा तो दिखेगा नहीं। यहाँ से लेकर और यहाँ तक, यानी इसमें काज होगा, इसमें बटन लगेगा तो एक यहाँ पे बटन लग जाएगा और एक यहाँ पे बटन लग जाएगा और एक यहाँ पे हुक लगा सकते हैं जो इसके साथ ऐसा अटैच रहे, ठीक है। या यहाँ पे भी बटन लगा सकते हैं, आपकी मर्जी, नहीं तो यहाँ पे और यहाँ पे दो बटन आपको लगाना है। उसी तरीके से इस ब्लाउज को आप पहन सकते हैं। अगर आपको गला छोटा चाहिए, यानी यहाँ से यहाँ ज़्यादा डीप है, आठ इंच के आसपास है, साढ़े आठ इंच नौ इंच, तो आप ये वाला जो भाग है इसको एक इंच और कम कर दीजिएगा, यानी आधा इंच इधर और आधा इंच इधर, दोनों साइड से अगर आधा इंच कम कर देते हैं तो एक गला छोटा हो जाएगा और ये शेप भी कम हो जाएगा और यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये ब्लाउज बिल्कुल प्रोफेशनल और ऑफिशियल ब्लाउज बनकर तैयार हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो पसंद आया है तो लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में।